इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि अगर आपको अपने micromax in two mobile phone में ये सेटिंग देखने को मिल रहा है add app icon to home screen का, तो ये सेटिंग क्या होता है, इसे इनेबल और डिसेबल करने से क्या होता है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो च... <coughs> तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये सेटिंग आपको मिलता है कैसे और कहाँ पर, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। जब आप अपने micromax in two mobile phone के home screen पर रहेंगे और अगर आप दोस्तों फिंगर से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपको ये home screen का होम सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा add app icon to home screen का। अब देखिए ये क्या होता है, अगर आपके फ़ोन में ये ऑन रहता है तो बाई डिफॉल्ट ये फ़ोन में ऑन ही रहता है, लेकिन अगर आपके फ़ोन में किसी कारण से ये बंद हो गया है तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसे ऑन कर दीजिए। तो ऑन कर देने से क्या होगा कि दोस्तों जैसे ही आपके मोबाइल फ़ोन में कोई भी नया ऐप दोस्तों अनइंस्टॉल नया ऐप दोस्तों इंस्टॉल होगा, मतलब जब आपके फ़ोन में कोई भी नया ऐप आएगा तो दोस्तों वो ऐप जो है आपके दोस्तों home screen पर भी ऐड हो जाएगा और आपके ऐप लिस्ट में भी आ जाएगा। लेकिन देखिए जब आप इस सेटिंग को बंद रखेंगे तो क्या, लेकिन देखिए जब आप यहाँ पर क्लिक करके सेटिंग को बंद कर देंगे तो क्या होगा कि अगर आपके फ़ोन में कोई भी नया ऐप इंस्टॉल होगा तो वो जो है सिर्फ दोस्तों ऐप लिस्ट में ही ऐड होगा, वो दोस्तों home screen पर जो है ऐड ऐड दोस्तों नहीं होगा। तो इस सेटिंग को ऑन और ऑफ रखने से ये होता है। इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।